हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गरिमा। आज की एक अलग सी रीडिंग लेकर के आई हूँ आप सबके लिए, जिसमें देखने वाले हैं आपकी पर्सनालिटी के बारे में, यानी आप कौन हैं, किस तरीके की पर्सनालिटी आपकी है, tarot कार्ड्स यहाँ पर आपकी पर्सनालिटी के बारे में क्या रिवील करते हैं। इसके साथ हम यहाँ पर देखने वाले हैं कि आपके आसपास की जो एनर्जीज़ हैं वो आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं, यानी कि वो एनर्जीज़ आपके लिए पॉजिटिव है या नेगेटिव है। आपकी खुद की पर्सनालिटी में कौन से पॉजिटिव ट्रेट्स हैं, कौन सी गुड क्वालिटीज़ आपके अंदर हैं जिसकी वजह से लोग आपकी तरफ आकर्षित होते हैं, आपकी स्ट्रेंथ्स क्या-क्या हैं जिनका फ़ायदा उठा करके आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं, आपकी innerself वॉइस कैसी है, यानी कि आपकी innerself अंदर से किस तरीके की है। और साथ ही साथ यहाँ पर मैं ये भी बताऊँगी कि क्या-क्या वीकनेसेस हैं जिनके ऊपर आपको काम करना चाहिए। तो ओवरऑल आपकी पर्सनालिटी को पूरी तरीके से समझने के लिए ये एक कंप्लीट रीडिंग होने वाली है और ये एक इंटुएशन बेस्ड रीडिंग होने वाली है। तो यहाँ पर मैंने रखे हैं दो कार्ड्स। फर्स्ट कार्ड में है टी पॉट और दूसरे कार्ड में है की। आपको अपनी इंटुएशन का इस्तेमाल करते हुए अपने कार्ड को चूज़ करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और अपनी रीडिंग को डायरेक्टली देखना है। यहाँ पर मैं कई सारे कार्ड्स यूज़ करूँगी जिनमें tarot कार्ड्स भी होने वाले हैं, ऑरेकल कार्ड्स भी होने वाले हैं, एंजल कार्ड्स भी होने वाले हैं, योगिक कार्ड्स भी होने वाले हैं, पास्ट लाइफ कार्ड्स भी होने वाले हैं। तो इन सारे ही कार्ड्स को कंबाइन करते हुए मैं इस पूरी रीडिंग को करने वाली हूँ। ओके, अगर आप मुझसे personal reading लेना चाहते हैं तो उसकी डिटेल्स आपको स्क्रीन पर मिल जाएंगी और इसके अलावा मेरी ईमेल आईडी और टेलीग्राम आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं इस रीडिंग को हम टी पॉट के साथ। हेलो ग्रुप नंबर वन, आपने टी पॉट को चूज़ किया है तो जाहिर सी बात है कि आप सब लोग बहुत ही इमोशनल ग्रुप हैं, क्योंकि टी पॉट वही व्यक्ति चूज़ करेगा जो कि इंटरनली बहुत ही ज़्यादा इमोशनल है और बहुत जल्दी इमोशनली लोगों से जुड़ जाता है, अटैच हो जाता है। इस पर मैसेज भी लिखा है कि डीप फ्रेंडशिप्स, यानी कि आप जो भी रिश्ते बनाते हो अपने जीवन में वो बहुत गहराई से बनाते हो, उन्हें मरते दम तक निभाते रहते हो। इवन सामने वाला आपका बुरा भी कर देता है, उसके बावजूद आप उनकी मदद करना नहीं छोड़ते। आप कभी भी किसी के लिए बुरा भला नहीं सोचते हो। आप चाहते हो कि जो भी रहें अपनी लाइफ में खुशियों के साथ आगे बढ़ें, अपने जीवन में बढ़ोतरी करते रहें। ये एक बहुत अच्छी एनर्जी है आपकी, इसी वजह से आप ट्रंक्वालिटी की तरफ बढ़ते हो, आपका स्पिरिचुअल कनेक्शन बहुत स्ट्रांग होता है। अब मैं यहाँ पर वन बाय वन आपके कार्ड्स लेने वाली हूँ और हम देखेंगे कार्ड्स यहाँ पर क्या बताते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एंजल्स से पूछना चाहूँगी कि क्या मैसेज है ग्रुप नंबर वन के लिए, आपके पर्सनालिटी को लेकर के, किस तरीके की पर्सनालिटी है ग्रुप नंबर वन की। Okay, get grounded, empaths, just see this, highly sensitive, connect with nature. अभी मैंने आपको बोला आप काफ़ी इमोशनल पर्सनालिटी हैं, जस्ट सी योर मैसेज, काफ़ी सेंसिटिव पर्सनालिटी हैं आप। आपको लोगों से जुड़ना बहुत पसंद है, आपको एनिमल्स बहुत प्यारे लगते हैं, आपको लोगों से बातें करना बहुत अच्छा लगता है। स्पेशली अगर कोई इमोशनल बातें आपसे शेयर कर रहा है तो आप बहुत ध्यान से सुनते हो। कई बार ऐसा होता है कि आप जब दूसरों को अपनी बातें बता रहे होते हो और आप एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं ग्रुप नंबर वन कि सामने वाला भी उतने ही इमोशनल इंथुजियाज़म के साथ आपकी बात सुने और वो नहीं सुनता है तो आपको हर्ट होता है, क्योंकि आप पूरे ध्यान से सामने वाले की बात सुनते हैं, आप पूरा इन्वेस्ट हो जाते हो सामने वाले में, पूरी तरीके से आप उनके लिए सोल्यूशन लेकर के आना हो या उनकी बातों को समझना हो या उन्हें कंफर्ट कराना हो, आप सब कुछ अपना न्योछावर कर देते हो, लेकिन बदले में आपको क्या मिलता है ये सोचने वाली बात है। क्योंकि यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि आपको ये कहा जा रहा है कि आपको और ज़्यादा अपने साथ सेल्फ लव की ज़रूरत पड़ने वाली है, क्योंकि आप इम्पैथ हैं, दूसरों का तकलीफ़ अपने अंदर महसूस करने लगते हो आप। आपको लगता है मैं क्या ऐसा कर दूं कि सामने वाले की लाइफ ठीक हो जाए, सामने वाले को वो खुशी मिल जाए या सामने वाले को वो चीज़ मिल जाए, मैं ऐसा क्या कर दूं। एंड आप जितना आप कर सकते हो उससे कई गुना ज़्यादा आप सामने वाले को प्रोवाइड करके देते हो। वो मैं यहाँ पर देख रही हूँ। आपकी सोल बहुत अच्छी है, you are a very good personality. Okay, second card we have star seed. So you are a star seed, group number one. And see, star seed हैं आप, इसका मतलब कि आपके जीवन में ये जो मटीरियलिस्टिक गोल्स हैं इनके अलावा आपके जीवन में कुछ ऐसे गोल्स भी हैं जो हायर लेवल के गोल्स हैं जिनको आप पूरा करना चाहते हो, related to spirituality, related to आपके ईष्ट, रिलेटेड टू गॉड, तो आप उन्हें पूरा करना चाहते हैं। You are a star seed, यानी कि आपको पता है कि यूनिवर्स के साथ जो आपका कनेक्शन है ना, दूसरे उसको समझ नहीं सकते। आपको ये पता है कि मैं जिस तरीके से यूनिवर्स से बातें करती हूँ ना, कोई और नहीं जान सकता मेरी और उसके बीच की बातों को कि हम कैसे एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। You find your best friend in stars, you find your friends in animals. आपको जानवरों में, एनिमल्स में, आपको स्टार्स में, आपको नेचर में अपने दोस्त मिलते हैं। एंड ये एक बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट चीज़ इसलिए है क्योंकि ग्रुप नंबर वन आप ये एनालाइज करके देखिएगा कि कोई ऐसा एनिमल जिसको आप जानते भी नहीं हो और आप अगर खड़े हो तो वो ऑटोमेटिकली आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा। इवन छोटे बच्चे भी आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे, प्रकृति भी आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड रहेगी। क्यों? क्योंकि आप स्टार सीड हैं। This is your one of the beautiful quality जिसकी वजह से आपकी लाइफ में स्पिरिचुअल जर्नी बनेगी और बहुत अच्छी जर्नी बनेगी। इम्पैथ और साथ में star seed, wow what a combination. Sometimes ये चीज़ें कभी-कभी आपको परेशान भी कर सकती हैं क्योंकि जब आप इम्पैथ होते हो आप दूसरों की तकलीफ़ अपने ऊपर ले लेते हो और इसके वजह से कभी-कभी आपको लगता है कि बहुत ही ज़्यादा बर्डन मेरे ऊपर हो रहा है, मैं आखिर कितना लोगों की बातों को समझूं, कितना उनके मन को समझूं। एंड कभी-कभी आपको लगता है कि मुझे भी लाइफ में कुछ मटीरियल चीज़ें चाहिए, मुझे भी लाइफ में थोड़ा कंफर्ट चाहिए। एंड आपको उस तरीके का अगर पार्टनर नहीं मिलता है तो आपको ज़्यादा तकलीफ़ होती है।
आगे देखते हैं कार्ड्स और क्या बताते हैं आपके बारे में। ग्रुप नंबर वन की पर्सनालिटी को लेकर के कार्ड्स और क्या मैसेज है यहाँ पर, ऑरेकल कार्ड्स यहाँ पर क्या मैसेज है। ओके, सो ये कार्ड आपके लिए आ रहा है, that is between worlds. जैसे you live your life like this, group number one. आपके जीवन में जो सबसे बड़ी मैं कहूँ डिलेमा है वो ये है कि दिन के आधा दिन तो आपको लगता है कि मुझे कुछ करना है, मुझे लाइफ में कुछ बड़ा करना है, आधा दिन का टाइम आपको लगता है कि क्या ही रखा है इस सब में। <laughs> ये इस तरीके की कॉम्बिनेशन आपकी बनती है ग्रुप नंबर वन, क्योंकि ना तो आप एक तरफ जा रहे हो ना आप दूसरी तरफ जा रहे हो, you are just like pendulum, इधर से उधर इधर से उधर हो रहे हो। क्योंकि जब आप सोचते हो कि लाइफ में कुछ बड़ा अचीव करना है, चलो सक्सेस की तरफ काम करते हैं, कोई बड़ा एग्जाम क्लियर कर लेते हैं, ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं, जब आप करने बैठते हो उसी टाइम पर आपको तुरंत ही आध्यात्मिक विचार आने लगते हैं कि क्या ही रखा है ज़िंदगी में, <laughs> क्या करना है पैसे कमा करके। सो ग्रुप नंबर वन, ये चीज़ आपके साथ कंटिन्यूसली बनी रहती है एंड this is you. आप ना तो इधर जा पा रहे हो ना इधर जा पा रहे हो, you are not choosing one. So what you can do, आपको करना क्या है, आपको बैलेंस करना है, क्योंकि दोनों ही चीज़ें लाइफ में ज़रूरी हैं, मटेरियलिस्टिक चीज़ें भी ज़रूरी हैं और लाइफ में प्रोसीड करना भी ज़रूरी है और आपकी स्पिरिचुअल जर्नी भी ज़रूरी है। ऐसा हम नहीं कह सकते कि एक तरफ बढ़ने के लिए दूसरी तरफ नहीं जा सकते, दोनों चीज़ें अपने अपनी जगह पर ज़रूरी हैं, तो आपको दोनों डायरेक्शन में जाना है। ओके, ये कार्ड आ रहा है आपके लिए, that is co create. Yes, so co create is a very good card in your reading. और ये कार्ड यहाँ पर ये भी इंडिकेशन देता है ग्रुप नंबर वन कि आपने हम, आप हमेशा दूसरों के, दूसरों के मोटिवेशन को ना बिल्डअप करने की कोशिश करते हो। आप ऐसे लोग हैं कि अगर आपने किसी से बात कर ली या किसी को मोटिवेट कर दिया या किसी को बस समझा दिया, तो सामने वाले पर्सन के अंदर इतनी ज़्यादा एनर्जी आ जाती है, कहीं ना कहीं वो आपकी एनर्जी पर रिलाई कर रहे हैं और आप जब वो एनर्जी उन्हें देते हो ना तो वो अपनी लाइफ में बहुत बड़ा कुछ क्रिएट कर लेते हैं, बहुत बड़ा कुछ बना लेते हैं। को क्रिएशन का मतलब होता है साथ साथ में कुछ निर्माण करना, कोई नई क्रिएटिविटी करना जिसमें कि दो डिफरेंट एलिमेंट इन्वॉल्व हों। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप अपने लाइक माइंडेड लोगों के साथ ही चीज़ें कर पाते हो या लाइक माइंडेड लोगों को ही आप कंफर्ट कर पाते हो। जो लोग आपके ऑपोजिट सोचते हैं, जो लोग आपके अगेंस्ट हैं, आपके मन में उनके प्रति भी किसी तरीके की कोई दुर्भावना नहीं है। आप उनको लेकर के भी सोचते हो कि ठीक है, अपने टाइम के साथ वो लोग भी सही हो जाएँगे। यू आर नॉट समबडी जो किसी से जलन करता है, किसी से एनवी रखता है या फिर किसी का बुरा चाहता है। और ऐसी पर्सनालिटी डेवलप कर पाना बीइंग एन एम्पैथ काफ़ी डिफ़िकल्ट है, क्योंकि एम्पैथ होने की वजह से जब कोई और जलन कर रहा होता है या कोई और किसी को बुरी तरीके से, अ, बता रहा होता है, उसे हर्ट कर रहा होता है, आपको वो चीज़ महसूस होने लगती है अपने अंदर। सो, ये आपकी एक पर्सनालिटी ट्रेट यहाँ पर बनकर आ रही है, बट you know कि राइट क्या है, रॉन्ग क्या है, and this is your personality. आपको सत्य का पता है और आप हमेशा अपने सच के साथ रहते हो। This is the best thing you do. Okay, आगे मैं देखती हूँ हमारे यहाँ पर और क्या कार्ड्स आ रहे हैं ग्रुप नंबर वन के लिए। आपकी एनर्जीज जो आपके आसपास है वो कैसी रहने वाली हैं उनके बारे में भी मैं जानना चाहती हूँ। ओके, तो यहाँ पर आपके लिए दो तीन कार्ड आ गए हैं। ओके, मैं तीनों लेने वाली हूँ। सो फर्स्ट कार्ड आपके लिए यहाँ पर है होरस का cosmic gateway. Yes, so star seed यहाँ पर आया ही था and now Horus is coming for you. Horus पर मैसेज जो लिखा है, your thoughts are magnetic and powerful, miraculous changes are occurring, cosmic gateway. Horus यहाँ पर इजिप्शियन, आप एक इसे एक्रोनिम मान सकते हैं या फिर इजिप्शियन सिंबोलिज्म मान सकते हैं। यहाँ पर ये जो आकृति बनी है ये होरस की आकृति है, ये इसे सिंबल ऑफ होरस भी बोलते हैं। आप चाहें तो इसे बना करके रख भी सकते हैं। कॉन्सेंट्रेशन के लिए, मैनिफेस्टेशन के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है ये। नाउ होरस यहाँ पर क्या इंडिकेशन दे रहा है ग्रुप नंबर वन कि आपके आसपास की जो एनर्जी है उसमें बहुत ज़्यादा एलिमेंट इन्वॉल्व है स्पिरिचुअल और आपके जो भी एंसेस्टर्स हैं उनके स्पिरिट्स का। तो आपके आसपास जो एनर्जीज़ हैं जो कि हमेशा आपको अपलिफ्ट करती हैं, जो कि हमेशा आपको हील करती हैं और आपको आगे बढ़ाने में मदद करती हैं, ये वो एनर्जीज़ हैं जो कि अब इस समय अंतरिक्ष में हैं, जिन्हें हम कहते हैं ना कि हमारे जो एंसेस्टर हैं मृत्यु के बाद वो सितारे बन गए। बहुत लोग ऐसा बात बोलते हैं। एक्चुअली में वो सितारे नहीं बने, लेकिन हाँ वो एनर्जी फॉर्म में कहीं ना कहीं हैं। आपके जो भी रहे हैं, जो लोग आपसे दूर जा चुके हैं, आपके पास लाइफ में लोग रहे होंगे, या ऐसे लोग जो हमेशा आपका भला चाहते थे, हमेशा आपके लिए गुडविल रखते थे, ऐसे लोगों की प्रेजेंस आपके आसपास हमेशा रहती है। They are protecting you. You can see यहाँ पर पूरा प्रोटेक्शन शील्ड बना हुआ है आपके लिए। तो आपके लाइफ में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, किसी भी तरीके का चक्रव्यूह आपके सामने आ गया और आप फंस गए, ये आपको बाहर निकालेंगे। They are your protectors. और मैंने रीडिंग स्टार्ट की थी उस टाइम पे मैंने आपको ये बात बोली थी कि आपका जो डीप कनेक्शन बनता है या फिर आपको जो आपके सच्चे दोस्त आपको जो मिलते हैं वो आपको एनिमल्स में मिलते हैं, वो आपको प्रकृति में मिलते हैं, वो आपको ऐसे चीज़ों में मिलते हैं जो कि बहुत कॉस्मिक है, बहुत गैलेक्टिक है। एंड सी दिस, ये जो प्रेजेंस है यहाँ पर, ये प्रेजेंस ना सिर्फ आपके किसी एंसेस्टर की है, ये प्रेजेंस आपके एनिमल स्पिरिट की भी है। ये एनर्जी हमेशा आपके आसपास रहती है। हो सकता है इस लाइफ टाइम में भी आपके पास कोई एनिमल, कोई पेट हो, अगर है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा और नाम भी बताइएगा। मुझे भी पेट्स बहुत पसंद है। अगर आपने अभी भी किसी पेट को अडॉप्ट किया है, कोई भी पेट है, कोई बर्ड है, उस बर्ड या पेट की एनर्जीज जो हैं वो आपके लिए बहुत अच्छी हैं, आपके सराउंडिंग के लिए बहुत अच्छी हैं, क्योंकि वो आपको प्रोटेक्शन दे रहा है और वो अभी से नहीं, हमेशा से आपके साथ हैं। Because you are a star seed. आप जहाँ जाओगे ये वहाँ पर जाएंगे। आपने देखा ना कि जो हिंदू देवी देवता होते हैं वो देवी देवता अकेले नहीं होते, उनकी कोई सवारी होती है साथ में। सिमिलरली आप भी अकेले नहीं चलोगे, आप कहीं भी जाओगे ये एनिमल या ये बर्ड, ये एनिमल एनर्जी स्पिरिट्स आपकी लाइफ में आएंगे, कहीं से भी आएंगे। आप नेक्स्ट लाइफ में जाओगे वहाँ पर भी ये किसी ना किसी फॉर्म में आपसे कनेक्ट करेंगे। So this is a very powerful and good energy for you.
ओके, नेक्स्ट कार्ड यहाँ पर आपके लिए है महावतार बाबा जी का कार्ड एंड ये सोल एक्सपेंशन का कार्ड है जिस पर मैसेज लिखा है your consciousness is expanding, you understand the connection between all things. Yes, so this is your good personality and spiritual journey पर जाने से तो आपको कोई रोक नहीं सकता। ग्रुप नंबर वन, आपकी स्पिरिचुअल जर्नी होनी ही होनी है because you are empath. Spiritual जो लाइफ है वो एम्बेडेड है आपके अंदर, मतलब आप इंटरनली ही पहले तो पहले से ही आध्यात्मिक हैं, उसे आपसे कोई अलग कर ही नहीं सकता। आप कुछ भी कर लो, किधर भी जाओ, चाहे जितना आप इस मायावी दुनिया में जाने की कोशिश करो, एंड ऑफ द डे आपका जो, आपको जो सुकून मिलेगा ना, वो सुकून आपको आपके इष्ट के पास मिलेगा और आप घूम फिर के वहीं आ जाओगे। वो सुकून आपकी जो पर्सनालिटी में है, क्योंकि ये स्वभाव है आपका। ग्रुप नंबर वन, चाहे आप एक्सट्रोवर्ट हैं चाहे आप इंट्रोवर्ट हैं, लेकिन आपको जो सुकून, पीस मिलेगा वो आपको यहीं मिलने वाला है, अपने इष्ट के पास। Okay, so this is a very good energy around you. आपके इष्ट की एनर्जी आपके आसपास है, बहुत अच्छी एनर्जी है। ये एनर्जी आपको पीस देती है, ये एनर्जी आपको सुकून देती है, ये एनर्जी आपको हील करती है। एंड ये कार्ड भी आपके लिए आया था, hope, love and acceptance. Okay, love is yours, recognise your divine worth, choose loving thoughts. Yes, so group number one, आपके जीवन में अगर मैं आपकी लाइफ को सिर्फ एक शब्द में बयां करूं तो वो है प्यार। अगर वो प्यार आपकी लाइफ से चला जाए, यानी प्यार को आपकी ज़िंदगी से इरेज कर दिया जाए, तो आपकी लाइफ शैटर हो सकती है। नाउ प्यार का मतलब यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ उस प्यार की बात नहीं कर रही हूँ जिसे लव अफेयर बोलते हैं या फिर प्यार ऐसे बोल देते हैं अमूमन, जिसे आजकल हमने प्यार का नाम दिया हुआ है, कपल के बीच का प्यार, वो प्यार मैं बात नहीं कर रही हूँ। माता पिता के प्यार की भी बात मैं नहीं कर रही हूँ, दोस्तों के प्यार की भी मैं बात नहीं कर रही हूँ। ये जो प्यार है ये आपका आपके प्रति प्यार है। आपकी जो सोल है उसने आपको चूज़ किया, आपके शरीर को चुना, क्योंकि वो सोल इस समय आपको इस उम्मीद से देख रही है कि आप अपनी लाइफ में कुछ एक्सपैंड करोगे, आप अपनी लाइफ में कुछ ऐसा करोगे जो वो सोल चाहती है। So it's your responsibility to love your soul. सबसे ऊपर जो होना चाहिए आपकी लाइफ में वो आपकी सोल होनी चाहिए। आपको आपकी आत्मा से प्यार होना चाहिए, उसके प्रति रिस्पेक्ट होनी चाहिए, क्योंकि जब तक वो आपके अंदर चल रही है, जब तक उसने आपके अंदर वो एनर्जी बनाई हुई है, तब तक आप यहाँ पर ऑपरेशनल हैं। The moment your soul leave you, वो मोमेंट में आपका लाइफ ख़त्म। तो ये जो लव एंड एक्सेप्टेंस है, इसका मतलब ये है कि love for your soul and acceptance of all of your nature, अपने आप को पूरी तरीके से स्वीकृत कर लेना। हमारे अंदर कुछ ऐसे स्वभावगत कमियां होती हैं, कभी-कभी हम उन कमियों को स्वीकार नहीं कर पाते। किसी के अंदर गुस्सा काफ़ी ज़्यादा होता है, लेकिन वो मानता ही नहीं व्यक्ति कि मेरे अंदर ज़्यादा गुस्सा है, वो सामने वाले को जिम्मेदार ठहराता है कि तुम्हारे इस काम की वजह से मेरे, मुझे इतना गुस्सा आया।
दूसरी तरफ कभी-कभी किसी के अंदर इतने ज़्यादा इमोशंस होते हैं कि वो अपनी बात बताने से पहले ही रोना शुरू करते हैं। अब ये जो इश्यूज़ क्रिएट होते हैं, पहली चीज़ ये है कि आप इन्हें एक्सेप्ट करें कि हाँ मेरी पर्सनालिटी में ये चीज़ें हैं। अपनी पर्सनालिटी की जो वीकनेसेस हैं उन्हें आप समझिए, इमोशंस को समझिए, उन्हें एक्सेप्ट करिए कि हाँ ये मेरे स्वभाव का भाग है। मैं मानती हूँ कि मैं बहुत जल्दी रोने लगती हूँ, मैं मानती हूँ कि मुझे जल्दी गुस्सा आ जाता है, मैं मानती हूँ कि हाँ मुझसे सीधी बात नहीं हो पाती है। तो first of all you have to accept जो भी आपके स्वभाव में अब है। जब आप उसे एक्सेप्ट कर लेते हो, जब आप उसे एक्नॉलेज कर लेते हो, उसके बाद आप उस पर काम कर सकते हो, इम्प्रूव कर सकते हो। जब तक आप मान ही नहीं रहे हो कि मेरे स्वभाव में ऐसी कोई कमी है या फिर ऐसी कोई बात है, तब तक तो आप उस पर कोई काम कर ही नहीं सकते। So this is a very important message. Okay, आगे देखते हैं कार्ड्स यहाँ पर और क्या मैसेज ला रहे हैं आपके बारे में, आपकी पर्सनालिटी को लेकर के। सो आपके अंदर बहुत सारी पॉजिटिव क्वालिटीज़ है group number one. So let me see some more cards for you. Okay, ये सारे कार्ड्स यहाँ पर आ गए हैं। ओके, आई थिंक ये हैं एक दो तीन एंड चार पाँच छः कार्ड्स आए हैं। ओके, क्या सारे ले लूँ? <laughs> ठीक है, सारे ले लेती हूँ। So one by one reveal करते हैं क्या क्या मैसेज है। नाउ हर एक कार्ड के साथ कुछ क्वालिटीज़ आएंगी, हर एक कार्ड अपने आप में आपके बारे में कुछ बताएगा। इन सब बातों को आप ध्यान से सुनिएगा। फर्स्ट कार्ड इज़ नियमाज। यस, आपको आपकी लाइफ में सक्सेस चाहिए group number one, you have to follow the rules, you have to make your routine. आपको डिसिप्लिन अपनी लाइफ में लानी पड़ेगी। आपकी पर्सनालिटी ग्रोथ की जो सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट है वो है डिसिप्लिन लाना। डिसिप्लिन लाना बेहद ज़रूरी है, चाहे वो सोने का समय हो, जागने का समय हो, खाने का समय हो, बैठने का समय हो, पढ़ने का समय हो, मेडिटेशन का समय हो। आपके ज़िंदगी में रूटीन होना बहुत ज़रूरी है, स्केड्यूल होना बहुत ज़रूरी है, ये नियम होने बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ ये कार्ड ये भी कहता है कि आपको बाउंड्री सेट करनी चाहिए। कौन आपसे कितनी बात कर सकता है, कैसी बात कर सकता है, किस स्तर की बात कर सकता है, ये बाउंड्रीज़ लोगों को पता होनी चाहिए। सबको आप ये, अ, उनको ये मौका ना दें कि कोई कुछ भी आकर के आपको बोल सके। You have to create your boundaries, क्योंकि जब तक आप ये बाउंड्री नहीं बनाओगे आप अपने प्रति रिस्पेक्ट नहीं पैदा कर पाओगे अपने अंदर। This is important for you. एक बार आप बाउंड्री बनाएंगे ग्रुप नंबर वन, आपको खुद अपने अंदर एक बदलाव महसूस होगा, एक कॉन्फिडेंस फील होगा। नेक्स्ट कार्ड यहाँ पर आपके लिए माँ काली। ओह गॉड, ग्रुप नंबर वन, माँ काली की प्रेजेंस है। मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी माँ काली यहाँ पर आएंगी। और जस्ट सी, ये कार्ड देख के तो मैं, मेरी तो बोलती बंद हो जाती है, <laughs> मेस्मराइज हो जाती है, because you can see all over there is snake, चारों तरफ यहाँ पर सांप है एंड हाई पॉसिबिलिटी कि स्नेक आपको प्रोटेक्ट करता है। माँ काली माँ काली के बारे में मैं बहुत बार बताती हूँ कि माँ काली की एनर्जी ऐसी होती है कि आपकी ज़िंदगी में कितनी भी बड़ी नेगेटिविटी कोई लाने की कोशिश करे, चाहे वो ब्लैक मैजिक हो, चाहे वो किसी भी तरीके का चीज़ हो, नज़र लगाना हो, कुछ भी करना हो, अगर माँ काली ने आपको आशीर्वाद दिया है और वो आपकी प्रोटेक्टर हैं तो आपको सोचने की भी ज़रूरत नहीं है। आपको बस माँ काली का ध्यान करना है, बोला माँ काली आप देखिएगा, किसी ने जो कुछ किया है आप देखिएगा, माँ Kali will take care of everything. आप, आपके परिवार कहीं पर भी। एंड she is your इष्ट। जहाँ तक काली माँ यहाँ पर आ रही हैं, जो मुझे अभी यहाँ पर फील हो रहा है, आप में से बहुत लोगों की इष्ट काली माँ है या माता रानी का कोई स्वरूप है। तो आप बहुत फोकस करिएगा कि जब आप मंदिर में पूजा करते हैं या कहीं पर भी आप पूजा करते हैं, फेमिनिन एनर्जी की पूजा बहुत करनी है आपको। अपनी फेमिनिन एनर्जी को स्ट्रांग बनाइए, यानी यिन की एनर्जी को स्ट्रांग बनाइए। और वो एनर्जी स्ट्रांग कब होगी? जब आप एक, एक गिवर के फॉर्म में आओगे, यानी कि जब आप लेने की जगह देने की कोशिश करो। Kind hearted personality, generous personality, helpful personality, यह आपके ट्रू नेचर है। जब आप इनसे दूर भागोगे ना, तब तब आपको प्रॉब्लम होगी ग्रुप नंबर वन। जब आप अपने इस नेचर को अपना लोगे कि हाँ मेरा स्वभाव ही है लोगों की मदद करना, क्या करूँ मैं, मुझे अच्छा लगता है करके, मुझे अच्छा लगता है किसी एनिमल को खाना खिला के, मुझे अच्छा लगता है कि किसी को मदद की ज़रूरत है तो मैंने उसकी हेल्प कर दी, मुझे इसको करके बहुत सुकून मिलता है। इस बात को एक्सेप्ट कर लीजिए ना, भाग क्यों रहे हो? बहुत से लोग इस वजह से इन सब कार्य को नहीं करते कि उन्हें लगता है उनके ऊपर बिना वजह की जिम्मेदारियां आ जाएंगी। हो सकता है कि आपको मौका मिला हो कि आप वो जिम्मेदारियां निभाएं और उसके बदले आपको कुछ मिले। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपको किसी रिवॉर्ड या अवार्ड की चाहत से ये सब करना चाहिए, लेकिन आपका ट्रू नेचर ही यही है group number one. So why are you running away? Follow करिए अपने हार्ट को, अपनी इंटुएशन को। कई बार आप अपने दिल को दबा देते हो, अपनी इंटुएशन को आप लोग दबा देते हो, सप्रेस कर देते हो, काफ़ी ज़्यादा लॉजिकल सोचने लगते हो, जो कि नेसेसरी नहीं है आपके केस में। आप तो डिवाइनली गाइडेड हो, आपकी लाइफ में कोई भी आएगा, एवरीबडी, हर एक चीज़, एक भी वस्तु तक आपके जीवन में जो आएगी वो भी गाइडेड है, आपके जीवन में उसके आने का कोई पर्पस है। माँ Kali, okay. Next card we have माँ सरस्वती। सी, मैंने आपको बोला है कि यहाँ पर फेमिनिन एनर्जी मौजूद है। माँ सरस्वती, दो दो माँ की एनर्जी यहाँ पर आ रही है, माता रानी की एनर्जी आ रही है। सरस्वती माँ विद्या की देवी है, हाईली इंटेलेक्चुअल ग्रुप है ये, बहुत समझदार क्रिएटिव ग्रुप है ये, बहुत ही ज़्यादा बड़े फील्ड में काम करेगा, आर्टिस्टिक क्रिएशन और एक्सप्रेशन में ये ग्रुप जाने वाला है। माता सरस्वती का आशीर्वाद ले लीजिए आप लोग, आप लोगों को निश्चित रूप से सफलता मिलेगी अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एजुकेशनल एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एकेडमिक्स में जाना चाहते हो, किसी क्रिएटिव फील्ड में जाना चाहते हो, रिसर्च में जाना चाहते हो, मेडिसिन में जाना चाहते हो, ऐसे फील्ड्स में आपको सफलता बहुत मिलने वाली है।
माँ सरस्वती का आशीर्वाद आपके ऊपर है। दो माएँ एक साथ मौजूद हैं। आपके प्रोटेक्टर्स की लिस्ट देखिए आप लोग, group number one, you guys are amazing. आपके आसपास इतनी अच्छी एनर्जीज हैं कि ह्यूमन बीइंग अगर आपकी लाइफ में कुछ भी प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश करता है, सो सी आपके प्रोटेक्टर्स कौन बैठे हुए हैं। वाओ, एक चीज़ मैं बोलूँगी, ग्रुप नंबर वन, आपकी लाइफ में कभी भी कोई प्रॉब्लम आती है, कुछ अच्छा संगीत ज़रूर सुना करें, क्योंकि आपको पता है माता सरस्वती वीणा बजाती हैं। वीणा आपका सबसे पुराना संगीत यंत्र माना जाता है। कुछ पुराना म्यूज़िक सुने आप, ऐसा म्यूज़िक जो कि प्रकृति के द्वारा बनाया गया है, यानी जो इंस्ट्रूमेंट है वो प्राकृतिक चीज़ों से बना हुआ है, ऐसा सुनिएगा आप। गिटार वगैरह की बात मैंने करी, आप सुने, बांसुरी सुने, आप कृष्ण की बांसुरी सुने, आप तंबूरा सुने, आप इसके अलावा पखावत सुने, ऐसी चीज़ें सुने जो कि प्रकृति के द्वारा बनाई गई हैं या प्राकृतिक सामानों का इस्तेमाल करके बनाई गई हैं। ढोलक की आवाज़ सुने, तबला सुने, तो ऐसी चीज़ें आप सुने जिसमें प्रकृति के तत्व की आपको नज़र आती है। एक और होता है, I am forgetting the name, वो एक घड़ा होता है, पानी का घड़ा टाइप का होता है और उसको पलट करके बजाते हैं, मैं उसका नाम भूल गई हूँ। वो भी, उसकी ध्वनि भी आपके लिए बहुत अच्छी है। पर्सनली अगर आप मुझे पूछे तो आपको सारंगी ज़रूर सुनना चाहिए। ऐसी ध्वनियाँ आपको हील करेंगी। You should listen at least thirty minutes music आपको सुनना चाहिए। अगर आपको सूफ़ी म्यूज़िक पसंद है सूफ़ी सुनिए, अगर आपको भजन पसंद है भजन सुनिए, अगर आपको कोरस पसंद है तो कोरस सुनिए, अगर आपको अ, साम सुनना पसंद है तो आप उन्हें सुनिए। जो भी आपको सुनना पसंद है, स्पेशली ऐसी चीज़ें जो कि डिवाइन हैं और जो आपको हीलिंग देती हैं, वो आपको सुननी बहुत ज़रूरी है। सरस्वती माँ को आपकी लाइफ में और अच्छे तरीके से स्थापित करने के लिए this is a very good card for you, group number one. Okay, next card we have pranayama. So pranayama जो कार्ड है, आपके जो भी लाइफ में चैलेंजेस होंगे, ऑब्स्टिकल्स होंगे ग्रुप नंबर वन, वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएंगे। आप जब जब उन चैलेंजेस को अपने ऊपर हावी करोगे तो आपके लाइफ के लिए वो प्रॉब्लमेटिक ही होगा। आप जब जब ईज़ में रहोगे कि ठीक है होने दो, देख लेंगे, वो चीज़ सॉर्ट आउट हो जाएगी आपकी। तो अपने ऊपर स्ट्रेस नहीं लेना है। आपकी पर्सनालिटी क्या है, बहुत ज़्यादा परेशान होने लगते हो, छोटा सा भी अगर काम है तो उसके लिए भी आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हो, जो कि बिल्कुल ज़रूरी नहीं है आपके लिए। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगी कि आपको इस तरीके का कोई स्ट्रेस नहीं लेना है, और ये स्ट्रेस लेना आपकी एक वीकनेस हो सकती है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने लगते हो। सो स्ट्रेस फ्री होकर के रहना है आपको, ये आपके कार्ड्स बता रहे हैं। नेक्स्ट वी हैव माँ Parvati. Okay, group number one, what are you doing guys? आप लोग क्या कर रहे हो? ये छः कार्ड एक साथ आए हैं, एन सी तीन माता रानी यहाँ पर आ चुकी है, माँ पार्वती भी आ गई है। मैं क्या बताऊँ आप लोगों को।
जिसने भी ये ग्रुप चूज़ किया है, God, you guys are divinely connected. आप लोग पूरी तरीके से जुड़े हुए हो ईश्वर से। यस, you are empath, आप लोग एम्पैथ हैं। This is your journey, see this. Parvati माँ आ चुकी है आपके लाइफ में। जो आपका लाइफ पार्टनर होगा, you will get a best life partner. Yes, Parvati को तो शिव ही मिलेंगे। <laughs> सो ग्रुप नंबर वन, माता पार्वती, ताकत, प्योरिटी, सेरेनिटी, ब्यूटी, जो शब्द आप बोल दें माता पार्वती उसका सिनोनिम्स हैं। सो, बहुत खूबसूरत। अपनी पर्सनालिटी पर आप लोग ध्यान देंगे, ठीक है, अपने पोस्चर पर आप लोग ध्यान देंगे, अपने डेडिकेशन और डिटर्मिनेशन पर आप लोग ध्यान देंगे। जब आप इन सब चीज़ों पर ध्यान देंगे ग्रुप नंबर वन, आप अपनी लाइफ में कहीं भी सैक्रिफाइस नहीं करोगे, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करोगे। आप वो करोगे अपनी लाइफ में जो आप करना चाहते हो। माता पार्वती यहाँ पर आपको वो आशीर्वाद दे रही हैं, क्योंकि माता पार्वती बहुत डिसिप्लिन में रहती है, बहुत डिटर्मिनेशन में रहती हैं। उन्होंने तपस्या करके, माँ सती ने तपस्या करके शिव को प्राप्त किया था, आप लोगों को पता होगा वो तपस्या कितनी कठिन होती है। आपके जीवन में भी अगर कुछ चाहिए आपको, तपस्या तो करनी होगी ना, और आपके अंदर क्षमता है तभी वो चीज़ आपके जीवन में आई है। ये तपस्या आप लोग कर लीजिए ग्रुप नंबर वन। जिन्होंने भी ये ग्रुप चूज़ किया है, आपकी फेमिनिन एनर्जी कमाल की है ग्रुप नंबर वन, कमाल सच में। माता पार्वती, वाह, मैजिक हो रहा है आज यहाँ पर। And then we have karma. See, karma का कार्ड यहाँ पर आ गया है। सो यस, जो कार्मिक चीज़ें हैं आपकी लाइफ में रिपीटेडली आती हैं and you believe in karma. Actually आपको उसमें विश्वास है कि हाँ, अगर किसी ने मेरे साथ गलत किया है तो ईश्वर देखेगा। जो आप सरेंडर करते हो ना, ये आप बहुत अच्छा करते हो, क्योंकि आप यहाँ पर खुद उन चीज़ों में इंडल्ज नहीं होते हो। आप अपने ईश्वर के ऊपर छोड़ते हो, अपने इष्ट के ऊपर छोड़ते हो कि वो देखेंगे आगे क्या करना है। And this is very good thing, क्योंकि आप फिर फॉरगिविंग के मोड में चले जाते हो और जब आप किसी को माफ़ कर देते हो तो आप उनके डेट से हट जाते हो, यानी कि आप उनकी जो दुर्भावनाएं हैं उनसे अपने आप को आप दूर कर लेते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छी हैं। तो ये चीज़ें आपके लिए आ रही थी ग्रुप नंबर वन। अब मैं यहाँ पर लास्ट में कुछ और कार्ड्स लूँगी। हमने देखी आपकी पर्सनालिटी कैसी है, आप कौन हैं, आपके आसपास की एनर्जीज़ कैसी हैं, हेल्पफुल एनर्जीज़। वाओ, तीन तीन माता रानी आ गई हैं, इससे ज़्यादा मदद आपको किसकी चाहिए। पॉजिटिव क्वालिटीज़ हमने आपकी देख ली, आपकी ताकत क्या है उसे भी देखा। मैं थोड़ा आपके innerself के ऊपर भी बात करना चाहूँगी, थोड़ी और आपके बारे में जानना चाहती हूँ। उसके बाद यहाँ पर जो वीकनेसेस हैं उनके बारे में मैंने आपको थोड़ा बहुत ही बताया है, अभी हम और भी जानने वाले हैं। तो अब मैं यहाँ पर पास्ट लाइफ कार्ड से देखना चाहूँगी कि क्या चीज़ें यहाँ पर अभी कुछ इम्प्रिंट्स हैं या नहीं। सम पास्ट एनर्जीज जो कि इस लाइफ टाइम में भी आपके पास आई हैं, वो एनर्जीज क्या हैं उनके बारे में भी मैं देख रही हूँ।
Okay, trust and faith. <laughs> See, trust and faith, yes. तो आप इस लाइफ टाइम के नहीं, आप एक ओल्ड सोल हैं ग्रुप नंबर वन, और आपने कई जन्म लिए, कई लाइफ साइकिल लिए हैं। एंड सी, इतने लोगों से आपका कनेक्शन है, इतने देवियों से आपका कनेक्शन है, इतने डिवाइन से आपका कनेक्शन है। You can see इस पिक्चर में एक एंजल की फिगर आपको नज़र आ रही होगी। So yes, trust and faith, आपका जो अनब्रेकेबल ट्रस्ट है डिवाइन के ऊपर, वो आपको आपके जीवन में सबसे ज़्यादा सक्सेस दिलाएगा। And this is your major strength. सबसे बड़ी जो ताकत है आपकी वो है उम्मीद, वो सरेंडर जो आप करते हो, वो ट्रस्ट जो आप अपने इष्ट पर रखते हो ना कि मेरे साथ गलत हो ही नहीं सकता, मेरे साथ सही ही होगा, ये चीज़ मुझे मिलेगी तो मिलेगी, मुझे विश्वास है, चाहे जहाँ से मिले चाहे जैसे मिले। ये जो आपके अंदर विश्वास है ना अपने इष्ट को लेकर के कि मेरी माता रानी मुझे लाके देंगे, मेरे प्रभु मुझे लाके देंगे, कन्हैया मुझे लाके देंगे, कैसे भी करके दें, ये विश्वास ही आपकी सबसे बड़ी ताकत है ग्रुप नंबर वन। इससे कभी दूर मत होना। बिब्लिकल जैसी, यस, सो ये भी इसी सेम एनर्जी को डिपिक्ट कर रहा है कि आप पूरी तरीके से भरोसा रखिए अपनी अफर्मेशंस पर, अपने मैनिफेस्टेशन पर। जो भी एनर्जीज आपके आसपास हैं वो बहुत ही ज़्यादा सपोर्टिव हैं। स्ट्रेंथ आपकी ये है कि आपका ये जो अनब्रेकेबल फेथ है अपने इष्ट को लेकर के बहुत ही अच्छा है। लास्ट में मैं tarot से पूछ लेती हूँ आपके बारे में, लास्ट में क्या गाइडेंस एंड मैसेज है। innerself आपकी बहुत अच्छी है ग्रुप नंबर वन। कभी भी भरोसा मत तोड़िएगा अपना इष्ट के प्रति। अगर आप जिस दिन उसे तोड़ेंगे ना, आपके अंदर नेगेटिविटी आनी शुरू हो जाएगी। तो कभी भी होप मत खोइएगा। कमज़ोरी आपकी ये बन जाती है कि लोग आपको कई बार डीमोटिवेट करने की कोशिश करते हैं, तो आप इससे थोड़ा सा संभलिएगा। We have four of staves, यानी four of wands. See, this is the finest card we can ever have in your reading. Four of wands. Yes, four of wands क्या है? मैरिज। मैरिज किसके बीच में? खुद से शादी, यानी कि खुद की क्वालिटीज़ को एक्सेप्ट करना। ये एक्सेप्टेंस का ही कार्ड है, यानी खुद को अपनाना, पूर्ण रूप से खुद को स्वीकार करना। यहाँ पर आपके लिए जो अल्टीमेट गाइडेंस आई है वो ये है कि अपनी innerself को एक्सेप्ट करिए ग्रुप नंबर वन। आप इम्पैथ हैं, आपकी लाइफ में किस तरीके की प्रोसेसिंग होनी चाहिए वो सब मैंने आपको यहाँ पर बताई है। आप एक काइंड हार्टेड जेनरस पर्सनालिटी हैं, तो खुद को दूसरों की मदद करने से ना रोकें, आगे बढ़ते जाइए, यही आपको सफलता की सीढ़ियाँ चलाता जाएगा आपकी लाइफ में। सो ग्रुप नंबर वन, <laughs> ये थी आपके लिए reading. Thank you so much for watching this video. If you like this video, hit the like button, subscribe to my channel. I'll see you next video. Till then, take care of yourself and bye. Hello group number two, आपने चुनी है की यानी कि चाबी। तो देखते हैं कार्ड यहाँ पर आपके बारे में क्या बताते हैं। सबसे पहली बात तो मैं इस कार्ड को लेकर के ही करना चाहूँगी successful outcome of your problem, यानी कि जो भी समस्याएं आपके लाइफ में थीं उनको दूर करने की जो चाबी थी वो यहाँ पर मौजूद है। तो यहाँ पर कार्ड्स आपकी पर्सनालिटी के बारे में क्या बताते हैं उसे मैं देखने वाली हूँ। आप बहुत सोल्यूशन ओरिएंटेड पर्सनालिटी हैं, यानी कि आप बहस में पढ़ने से ज़्यादा समस्या का समाधान करना प्रेफर करते हैं। आप बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव पर्सनालिटी हैं और आप एक इन्वेंटर टाइप ऑफ पर्सनालिटी हैं, जिसे नई नई चीज़ें डिस्कवर करना, कुछ नया इन्वेंट करना, किसी नए तरीके से चीज़ों को करना पसंद है। तो अब देखते हैं कार्ड्स यहाँ पर क्या मैसेज ला रहे हैं आपके लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पर wisdom of the oracle deck से पूछूंगी कि क्या मैसेज है। ओके, सो यहाँ पर लॉयल हार्ट का कार्ड आपके लिए आ चुका है। And then we have round and round. Okay angels, यहाँ पर क्या मैसेज है हमारे ग्रुप नंबर टू के लिए? कौन है ग्रुप नंबर टू, कैसी पर्सनालिटी है इनकी, क्या एनर्जीज हैं? Okay, so we have don't dim to fit in. Okay, birthing a new age. बहुत ही अच्छे कार्ड्स आपके लिए आ रहे हैं ग्रुप नंबर टू। ओके, तो सबसे पहले इन सब कार्ड्स पर बात कर लेते हैं और फिर आपकी रीडिंग को मैं आगे बढ़ाऊंगी। देखिए, एक चीज़ मैं आपको बता दूं ग्रुप नंबर टू की सैक्रिफाइस ज़्यादा मत किया करो, ठीक है। हमेशा दूसरों के लिए ही करते रहना, हमेशा दूसरों के बारे में सोचते रहना। इतना सैक्रिफाइस कर दोगे पता चलेगा एक दिन अपने लिए कुछ बचेगा नहीं। तो सैक्रिफाइस करना वहाँ अच्छा है जहाँ पर सामने से भी कुछ आपके लिए हो रहा हो ना। आप यहाँ पर वन वे सैक्रिफाइस करते हुए मुझे दिख रहे हो एंड इसी की वजह से ना कई बार आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं आपको ये रिकमेंड कर रही हूँ कि सैक्रिफाइस वहाँ करो जहाँ पर आपके लिए भी लोग कुछ करना शुरू करें, because आप यहाँ पर इस कार्ड को रिप्रेजेंट कर रहे हो, यानी कि आप अपने आप को उसी चीज़ में फिट करने के लिए, उन्हीं सोशल नॉर्म्स को फॉलो करने के लिए आप सब कुछ करने को रेडी हो जा रहे हो ताकि सामने वाला खुश रहे। ये हो सकता है आपके पेरेंट्स हो, हो सकता है आपका लाइफ पार्टनर हो, हो सकता है आपके दोस्त हो। तो आप अपनी जो भी ख्वाहिशें हैं या लाइफ में जो भी आपके डिज़ायर हैं, आप हमेशा उनको सप्रेस कर देते हो। इस चीज़ को आपको समझना होगा कि आपको बिल्कुल भी ये करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पर राउंड एंड राउंड क्रिएट करोगे, यानी कि एक साइकिल क्रिएट हो जाएगी आपकी लाइफ में ग्रुप नंबर टू। और जब ये साइकिल क्रिएट होगी तो आप एक बार सप्रेस करोगे, दो बार सप्रेस करोगे, उसके बाद ये आपका स्वभाव बन जाएगा, फिर दूसरे इस स्वभाव का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आपको यहाँ पर वर्क करना है, इस जगह पर आपको काम करना है कि आप बाउंड्रीज डिसाइड करोगे कि कौन मेरे ऊपर कितना कार्य डाल सकता है, क्योंकि आप क्या आप ना नहीं बोल पाते हो, और जब आप ना नहीं बोल पाते हो आप सोचते हो कि चलो कर देता हूँ, क्या ही हो गया, थोड़ा सा काम और है कर ही देता हूँ या कर ही देती हूँ।
जब आप इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हो कि अपनी इच्छा के विरुद्ध जाकर के भी यहाँ पर आप ये कार्य कर रहे हो, तब आप उसी तरीके की हैबिट में पड़ जाते हो और ये हैबिट आगे चल करके आपको नुकसान दे सकती है। तो ये आपको समझना होगा। Birthing a new age is a very good card जो कि नई क्रिएशंस के बारे में बता रही है। ये तो मैंने आपको शुरू में ही बोल दिया कि आप एक तरीके के क्रिएटर्स हैं, इन्वेंटर्स हैं, आप लोग डिस्कवरर हैं। आपको नई नई चीज़ें खोजना, नई नई चीज़ों के बारे में जानना काफ़ी पसंद है। Dreaming a new world into being, आपके मन में एक दुनिया बसती है ग्रुप नंबर टू, और आप उस कल्पना लोक को अपनी रियलिटी में बदलना चाहते हो, बट आप सेक्रीफाइस कर रहे हो रियलिटी में। तो ये जो कल्पना है आपकी, ये वास्तविकता में कैसे बदलेगी, इस चीज़ को आप समझिए कि इसको इसमें लाना है हमें, यानी कि इस चीज़ को हमें ठीक करना पड़ेगा अगर हम चाहते हैं कि हमारे मन में जो हम इमेजिन कर रहे हैं वो ट्रू हो जाए। हमारे मन में एक दुनिया होती है ना जिसे हम चाहते हैं कि यही मेरी दुनिया हो, ऐसा ही सब कुछ हो मेरी लाइफ में, बट जो मन में आप सोच रहे हो रियलिटी में अगर उसके एक्शन अगेंस्ट में ले रहे हो, उसके विपरीत आप अगर अपने जीवन में कार्य कर रहे हो, तो ये रियलिटी में कैसे आएगा? ये यहाँ पर लूप क्रिएट करेगा राउंड एंड राउंड का, यानी कार्मिक साइकिल का। तो इस बात को आप समझिए, यहाँ पर एक गलती हो रही है, इस गलती को सुधारने की ज़रूरत है। Loyal heart is a very good card for you, thirty five number के साथ आया है। लॉयल हार्ट यहाँ पर इंडिकेशन देता है कि ये ग्रुप दिल का बहुत भोला है। एक गाना है ना, दिल का भोला है तबीयत का बड़ा है सादा, <laughs> अचानक से गाने याद आ जाते हैं मुझे। तो ये ग्रुप बहुत भोला भाला है, आपकी इनोसेंस का फ़ायदा उठाते हैं लोग। सीधा होना अच्छी बात है, लेकिन आपकी इनोसेंस का अगर फ़ायदा उठाया जाने लगे तब तो ये अच्छी बात नहीं है। आपको अपने लिए स्टैंड लेना चाहिए, आपको अपने लिए खड़े होना पड़ेगा, क्योंकि लोगों को लगता है कि ठीक है ये तो कर ही देंगे मेरा काम। आप मना नहीं करते हो किसी का काम करने से, इसलिए लोग इस बात का फ़ायदा उठाते हैं। कोई वास्तव में मजबूर है, किसी की वास्तव में कोई समस्या है, जेन्युइनली वहाँ पर प्रॉब्लम है, तो हेल्प करना अलग बात है, लेकिन बार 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 आपको ही टारगेट बनाकर आपके साथ ही सारा काम करा दिया जाए, आपके सर पर ही सब कुछ डाल दिया जाए, ये तो गलत है। और यही गलती यहाँ पर हो रही है, क्योंकि आप स्वभाव से बहुत सीधे हो ग्रुप नंबर टू, आपके अंदर इनोसेंस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आपका दिल बहुत पाक साफ है, बिल्कुल क्लियर है, प्योर हार्टेड हो। आपको लगता है कि अगर मैं सामने वाले की मदद नहीं करूँगा तो भविष्य में मेरी भी कोई मदद नहीं करेगा। आप इस चीज़ को सोचने लगते हो। ये सोचना गलत है, क्योंकि आप यहाँ पर अपने टाइम को कंसिडर करोगे ना, आपके लिए ज़्यादा सही क्या है, और क्या सामने वाला पर्सन वाकई में नहीं काम वो कर सकता था, ये सोचिए आप। या वो कहीं पार्टी करने जा रहा है इसलिए उसने अपना काम आपके सर पर डाल दिया। So there is a difference, आपको वो डिफरेंस समझना पड़ेगा। कर्म में इतना भी मत उलझ जाइए आप लोग कि मेरे ऊपर ये कर्म वापस आ जाएगा, मेरे ऊपर ये कर्म वापस आ जाएगा, कि आप यहाँ पर अपनी ज़िंदगी जीना छोड़ दें। इस बात को ध्यान रखिएगा। There is a very good indication on this card also. आपने कीज़ चूज़ की है, जस्ट सी here, अगर आपको नज़र आ रहा होगा यहाँ पर भी दो कीज़ आपको नज़र आ रही होंगी।
ये है कीज़ आपके दिल के दरवाज़ों के। So you need somebody in your life जो कि आपको सच में आपके ट्रू नेचर को समझ सके, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा इनोसेंट हो इस दुनिया के सामने, क्योंकि ये दुनिया तो है, जालिम दुनिया है ये, लेकिन आप सीधे पड़ जाते हो इस दुनिया के सामने। एंड इस चीज़ को थोड़ा सा आपको अपने आप को एम्पावर करना पड़ेगा। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप कनिंग हो जाओ, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप बहुत ज़्यादा चालाक हो जाओ, मैं बस इतना बोल रही हूँ कि आपको यहाँ पर अपनी बाउंड्रीज सेट करनी चाहिए। ओके, कुछ और कार्ड्स लेते हैं, देखते हैं और क्या मैसेजेस यहाँ पर आ रहे हैं। So I am going to introduce some more cards for you, just give me a second. Okay, आपके नेचर को लेकर के, आपकी पर्सनालिटी को लेकर के कार्ड्स क्या बताते हैं, आपके आसपास की एनर्जीज को लेकर के कार्ड्स क्या बताते हैं। Okay, so first card we have Durga and second we have Rajas. Yes, माँ दुर्गा का कार्ड है। यहाँ पर आज मेरी रीडिंग में क्या हो रहा है, माता रानी इतना बार अपीयर हो रही हैं। फर्स्ट ग्रुप में भी माता रानी आ गई थी, यहाँ पर भी माता रानी आ रही है। दुर्गा माँ, दुर्गा माँ यहाँ पर ग्रुप नंबर टू आपके लिए बहुत स्पेशल हैं। एंड ये माता रानी, दुर्गा माता रानी, इनके स्वरूप, इनका स्वभाव आपके जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। You can see दोनों ही कार्ड्स में आपको रेड कलर नज़र आ रहा है। आप एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ इस कार्ड पर देख सकते हैं। यहाँ माँ दुर्गा है और नीचे माँ दुर्गा की सवारी। <laughs> यहाँ पर लायन आपको नज़र आ रहा है। ये कॉम्बिनेशन कितना रेयर है बनना, दोनों डिफरेंट कार्ड हैं। वाह, समटाइम्स कार्ड्स देखकर मुझे भी शौक लगता है कि कैसे कैसे आ गया ये, कैसे आ सकता था ये। ये अगर हम प्रोबेबिलिटीज़ भी लगाएं ना, मैथ्स की प्रोबेबिलिटीज़ भी हम यूज़ करें, so this is going to be the rare of the rarest something like this, जो कि यहाँ पर हुआ है अभी आपके रीडिंग में। ग्रुप नंबर टू, दुर्गा के साथ राजस, यानी कि दुर्गा माँ के साथ यहाँ पर उनकी सवारी सिंह आ चुकी है। You need to find your true desire, you need to find your true passion about your life. आपकी लाइफ का वास्तविक लक्ष्य क्या है ये जानना ज़रूरी है, because there is a dormant energy inside you. आपके अंदर एक ऐसी एनर्जी है जो कि अभी डॉर्मेंट कंडीशन में बैठी है, उसको एक्टिव होना ज़रूरी है। अगर वो एक्टिव नहीं होगी तो वो हमेशा के लिए डॉर्मेंट ही रहेगी और आप हमेशा सैक्रिफाइस करते रहोगे। You need to get out of it. आपको इससे बाहर आना होगा ग्रुप नंबर टू। इसीलिए माँ दुर्गा यहाँ पर ताकत लेकर के आ रही हैं। हर नवरात्रि आपके लिए बहुत शुभ है ग्रुप नंबर टू। हर नवरात्रि आपको आपके जीवन में कुछ नई चीज़ें दे करके जाएगी, कुछ नए चैप्टर्स दे करके जाएगी, कुछ नए सरप्राइजेस दे करके जाएगी।
वाह, राजा का कार्ड है यहाँ पर। रज जो गुण होता है, रज गुण, यहाँ पर उस गुण की बात की जा रही है। You need to acquire this गुण। आपको आपके अंदर के उस गुण को बाहर निकालना है जो एक्टिव है, जो एम्बिशियस है, जो जीवन में कुछ बड़ा करना चाहता है, जिसके अंदर वाइटैलिटी है, जिसके अंदर पावर है, जिसके अंदर एंथुजियाज्म है। आप हमेशा सर झुका करके दूसरों की बातें मत सुनिए। आपको भी जवाब देने होंगे, आपको भी बोलना होगा। अगर सबमिसिव नेचर के आप बनते चले जाओगे ग्रुप नंबर टू, तो एक टाइम ऐसा आ सकता है जब सामने वाले के आगे आप कुछ बोल ही ना पाओ, इवन दो आपको अंदर से बहुत हर्ट हो रहा हो। ये भी मुझे लगता है कि आप लोगों को तकलीफ होती है, आप बताते ही नहीं हो कि सामने वाले ने आपको परेशान कर दिया है। यू आर जस्ट लाइक कि चलो फ्यूचर में सब ठीक हो जाएगा। No, you have to tell. आपको बोलना पड़ेगा सामने वाले को कि आपकी इस बात ने मुझे तकलीफ दी है, दोबारा से ऐसे बात मत बोलना मुझसे। आपको अपने लिए स्टैंड लेना होगा। दुर्गा माँ को देखिए आप, ऐसे ही नहीं वो दुर्गा माँ बनी है, उन्होंने वो स्टेप्स लिए जो रिक्वायर्ड थे। वो माँ गौरी भी हैं तो माँ काली भी हैं, वो दुर्गा माँ है। वो गौरी माँ है जो सबसे प्यारी, सबसे सुंदर, सबसे भोली भाली, जो कि बहुत नर्चरिंग है, वो बच्चे की तरह आपको प्यार करेंगे। लेकिन वही अगर माँ काली बन गई तो संहार भी कर सकती हैं। तो आपके अंदर ये गुण मौजूद है, माँ दुर्गा के नौ रूप आपके अंदर हैं। आप नौ गुणों के साथ पैदा हुए हो। इन सारे गुणों को अपने पहचानिए ग्रुप नंबर टू। क्यों आप एक डॉर्मेंट पर्सन की तरह अपनी लाइफ को चलाते चले जा रहे हो? People are using you like a rug. लोग आपको डोरमैट की तरह यूज़ कर लेते हैं। I am sorry I am using some strong word here, लेकिन आप लोगों को ये बात समझनी ज़रूरी है ग्रुप नंबर टू कि कोई आपका फ़ायदा ना उठा पाए, चाहे वो आपका वर्क प्लेस हो, चाहे आपका अपना घर हो। आपको ये बात समझनी होगी कि किसी और कोई अनुमति नहीं है कि वो आपकी इच्छा के विरुद्ध आपसे कोई कार्य कराए, और इसके लिए आपको स्टैंड लेना पड़ेगा। You need to understand your soul power. आपके अंदर की जो आत्मिक शक्ति है उसको आपको पहचानना होगा। इसलिए ये दोनों कार्ड आपकी रीडिंग में अपीयर हुए हैं। ओके, अब मैं यहाँ पर हमारे कुछ और कार्ड्स को बुलाती हूँ and we want to see something else. आपके आसपास की जो एनर्जीज़ हैं उनके बारे में मैं जानना चाहती हूँ कि वो एनर्जी आपके लिए कैसी हैं, हेल्पफुल हैं या नहीं हैं। Okay, we have Sanat Kumar, light activation. Okay, this card is coming for you. आपके आसपास की जो एनर्जी है, आपको वाइट लाइट नज़र आती है। ग्रुप नंबर टू, समटाइम्स आपके साथ ऐसा हो सकता है कि आपको सडनली एक वाइट लाइट नज़र आने लगे।
और ये एक्चुअली मेरे साथ भी होता था, बट अब तो नहीं होता, पहले होता था। ये स्पिरिट्स होती हैं। ये स्पिरिट जब आपको देखने के लिए आती हैं कि आप अपनी लाइफ में क्या कर रहे हो, या आपको कोई मैसेज देने आती है, आपको ब्लेसिंग देने आती हैं, वो वाइट लाइट आपको नज़र आएगी। बिल्कुल इसी वाइट कलर की वो होती है, ऐसे ही ब्राइट शाइनी होती हैं कि आप दूर से देखोगे तो वो चमकने लगेंगी, इस तरीके की वो होती हैं। Okay, so yes, there is a spirit energy around you, आपके आसपास है, और ये एनर्जी आपको रास्ता दिखाती है कि लाइफ में क्या करना है। ये पाथ मेकर एनर्जी है। Okay, then we have Lady Venus, downloads and understanding. The message is, truth is being revealed, deep insights are coming from heaven and the astral realm. सच आपके सामने आ चुका है। Deep insights are coming from heaven and astral realm, जो कि आपके अंदर जो डीप इंसाइट्स हैं, यानी कि गहरे ऐसे इंसाइट्स को क्या बोलेंगे हिंदी में, बोलेंगे ऐसे विचार जो कि बहुत ही ज़्यादा गहरे हैं, ऐसी बातें जो कि नॉर्मल समझना भी थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन इंसाइट्स वो होते हैं जब हमको कुछ ज्ञान हो जाता है, ऐसा ज्ञान जो कि स्वर्ग या फिर एस्ट्रल रेल्म से आ रहा हो, यानी यूनिवर्स से आ रहा हो, वो ज्ञान आपको प्राप्त होता है। मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग जब मैनिफेस्ट करते हो उसी टाइम पर मेडिटेशन में भी आपको कुछ साइंस एंड सिंबल्स रिसीव होते हैं ग्रुप नंबर टू, एंड वो साइंस एंड सिंबल्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहाँ पर मैसेजेस हैं आपके लिए। ये एनर्जी आप देख सकते हो, दोनों कार्ड में सेम कलर पैटर्न चल रहा है, दोनों वाइट एनर्जीज हैं आपके पास पास आसपास, और ये वाइट एनर्जी यहाँ पर स्पिरिचुअल प्रेजेंस है। आपके आसपास एक अच्छी स्पिरिट है, आपके आसपास एक ऐसी स्पिरिट है जो कि आपको आगे लेकर के जाना चाहती है। ये स्पिरिट किसकी है ये जानना ज़रूरी है, तो इसके लिए मैं एक कार्ड और लेने वाली हूँ कि ये किसकी स्पिरिट है। ओके, ये तीन कार्ड शफल करने से पहले ही आकर गिरे हैं, तो I am going to take all these three cards. First card है Mary Magdalene, teacher awakens. Okay, आपके पास्ट लाइफ गुरु का कार्ड है ये। You have something important to share, follow the inner call, don't let anything stop you, just see the message. Same message है जो मैं तब से आपको दे रही हूँ। ग्रुप नंबर टू, आपके अंदर एक इंटुएशन आती है, आपके अंदर कुछ न जाता है, आपके अंदर कुछ करने का एक जज्बात आता है, लेकिन आप बार बार उसे डिम कर रहे हो, बार बार उसे सेक्रीफाइस कर रहे हो, बार बार आप उसे सप्रेस कर रहे हो, because you don't know how to start, you don't know कि कैसे मैं उस काम को करूँ। जब आप करना शुरू करोगे तो होना भी शुरू हो जाएगा। आपके पास कुछ ऐसी कैपेबिलिटीज़ एंड पॉसिबिलिटीज़ हैं जो कि दूसरों के लिए बहुत अच्छी हो सकती हैं, यानी आपके अंदर कुछ ऐसे गुण हैं जो कि आपको काफ़ी ऊंचाइयों तक लेकर जा सकते हैं, आपकी लाइफ में सक्सेस स्टोरी लिख सकते हैं। लेकिन आपके अंदर जो हेजिटेशन है वो हेजिटेशन आपको कमज़ोर बना रही है।
आपके गुरु आपके बहुत बड़े सहायक हैं और ये पास्ट लाइफ टीचर का कार्ड है, यानी कि आपके प्रीवियस लाइफ टाइम्स में कोई गुरु रहे होंगे आपकी लाइफ में या फिर आ, कोई फीमेल गुरु रही होंगी, उनकी एनर्जी यहाँ पर मौजूद है। Yes, it is a very good card for you. Next we have the Shekinah, sacred self. Just see this card. Unleash your spirit, express your gifts, dance to the sacred rhythm of life. Yes, express your gifts. जो आपके अंदर टैलेंट है, जो आपके अंदर पॉसिबिलिटीज़ है, उन्हें एक्सप्रेस करना शुरू करिए। Do not suppress it, express it. This should be your mantra of your life. क्योंकि शकीना यहाँ पर खुल, खुद को खुल करके एक्सप्रेस करती है। उसको जैसे रहना है, जिस तरीके से दिखना है, जैसे बातें करनी है, जैसे अपने आप को क्रिएटिवली एक्सप्रेस करना है, वो, वो सब कुछ करती है। तो आप हेजिटेट क्यों हो रहे हो group number two? You have to express yourself. बहुत कर लिया दूसरों के लिए, now it's time for you to do it for yourself. And then we have Saint Germain, karma releasing. So now <laughs> मैंने बोला कि आप कर्म से डरते हो, कर्मा रिलीजिंग है। Move beyond drama, creating your own path, make room for good energy. Yes, आपके आसपास जो एनर्जीज हैं वो अच्छी हैं, आपके लिए आना चाहती हैं, आपके आसपास आना चाहती हैं। You have to create room for it. अगर मन में लगातार नकारात्मक विचार बन रहे हैं ग्रुप नंबर टू, तो फिर ये एनर्जी क्रिएट नहीं हो पाएगी, फिर ये एनर्जी अपने लिए जगह नहीं बना पाएगी। इस एनर्जी को बनने के लिए जगह चाहिए। कर्मा के ऊपर बहुत ध्यान देना छोड़ दीजिए आप लोग, क्योंकि वो जो आप सोच रहे हो कि कर्मा मेरे ऊपर बार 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 पलट कर आएगा, उस सोच को आप छोड़ दीजिए। आप डायरेक्ट आगे बढ़िए, अपने काम में जो ज़रूरी है आपके लिए करना उसे करिए। मूव बियॉन्ड ड्रामा का कार्ड ये बता रहा है, सेंट जर्मन आपको ये बताना चाहते हैं कि आपके पर्सनल लाइफ में या प्रोफेशनल लाइफ में कुछ ऐसे एनर्जीज़ हैं आपके आसपास जो कि ह्यूमन फॉर्म में वो एनर्जीज़ हैं जो कि बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक हैं, यानी कि हर छोटी बड़ी बात पे वो यहाँ पर क्लीशे एक्सपीरियंसेस आपको देते हैं, बहुत ड्रामा क्रिएट करते हैं, बहुत नॉइज़ क्रिएट करते हैं। उनसे दूर रहिए, वैसी एनर्जीज से खुद को डिटैच करके रखिए, आपके लिए अच्छा है। अगर फैमिली मेम्बर्स हैं तो कभी-कभी ऐसा हर बार पॉसिबल नहीं होता है कि हम उस चीज़ को अवॉइड करें, but try to avoid conflict. आप इन सब के बहसबाजी में अगर पड़े तो फिर आपकी लाइफ में आप इन्हीं सब में पड़े रह जाओगे। ये जो एक्सप्रेशन यहाँ पर आप देख सकते हो, ये एक्सप्रेशन यहाँ पर नहीं बन पाएगा। सो इस चीज़ से आप बाहर आइए। एक स्पिरिट यहाँ पर बर्ड की भी है, you can see here, यहाँ पर एक एंजेलिक बर्ड भी है। सो एंजल्स हैं आपके आसपास, एंजल्स की प्रेजेंस है, आपको बार बार एंजल नंबर्स नज़र आएँगे, कई सारे एंजल नंबर्स नज़र आएँगे। स्पेशली वन से रिलेटेड एंजल नंबर्स आपको बहुत नज़र आएँगे, थ्री नंबर आपको बहुत नज़र आएगा एंड टू नंबर आपको बहुत नज़र आएगा। इसके साथ ही साथ ये जो एंजल्स हैं इनके साथ यहाँ पर टीचर की एनर्जी है, यहाँ पर एक गुरु की एनर्जी है। और अगर मैं यहाँ पर tarot कार्ड्स को रिकॉल करने की कोशिश करूँ तो हर्मिट की एनर्जी है आपके लिए। हर्मिट यहाँ पर अपनी प्रेजेंस बता रहा है, कोई पास्ट लाइफ गुरु है जो कि आपको गाइड करता है। ये गुरु वो भी हो सकते हैं जिनको आपने अपना गुरु माना हो। जैसे बहुत लोग हैं साईं बाबा को अपना गुरु मानते हैं, तो साईं बाबा की एनर्जी आपके आसपास है। You are protected, आप प्रोटेक्टेड हैं। वो एनर्जी हमेशा आपको सही पाथ पर लेकर चल रही हैं। एंड आप अपनी लाइफ में कई बार स्पिरिट से आपका आमना सामना भी होगा। ये इसी वाइट ब्राइट कलर में आपको दिखेंगी और ये किसी फेस में नहीं होंगी, ये बिल्कुल एक बॉल की तरह होंगी जो आपको नज़र आएंगी। आसमान में एक सितारे की तरह आपको दिखती जाएंगी, आपको कॉर्नर में, कहीं रूम के कॉर्नर पे, कहीं मिरर के सामने दिख सकती हैं आपको। This happens, होता है। तो ये बहुत ही शाइनी होंगी, थोड़ी देर के लिए आपको दिखेंगी, फिर अचानक से गायब हो जाएंगी। जो मैसेज होगा वो मैसेज आपको डिलीवर हो जाएगा, don't worry. So there are some good energies around you. ये एनर्जीज आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं और आपको लाइफ में आगे बढ़ाने में मदद करेंगी। ओके, अब मैं यहाँ पर कुछ और कार्ड्स लेने वाली हूँ। सो, यहाँ पर अब मैं इंट्रोड्यूस करूँगी हमारे पास्ट लाइफ कार्ड्स को। I want check कि पास्ट लाइफ का क्या इम्प्रिंट है जो कि इस लाइफ टाइम में भी आपके साथ चला आया है, उसको अगर हील करना है तो क्या करना होगा, वो सारी चीज़ें मैं देखने वाली हूँ। पहले इम्प्रिंट चेक करते हैं कि पास्ट लाइफ से क्या लेकर के आ गए हो आप लोग इस लाइफ टाइम में, वहाँ से क्या मैसेज आ रहा है। So we have health, okay, and there is a sapien energy and snake energy here. Yes, आपके ईस्ट में भोलेनाथ की भी मौजूदगी है क्योंकि स्नेक की एनर्जी यहाँ पर बन रही है और रेप्टाइल्स की एनर्जी बन रही है। सांप आपके आसपास आपको दिखते होंगे। ओके, ये दो कार्ड अपने आप आए हैं तो इन दोनों को मैं लेने वाली हूँ। First we have love life, okay, a good love life and interesting. देखिए यहाँ पर भी रोज़ है एंड यहाँ पर भी रोज़ है। And then we have ships for you. Okay, ship से कोई डीप कनेक्शन इस ग्रुप का लग रहा है। तो ट्रैवलिंग आप लोग जितना करोगे उतना अच्छा हीलिंग आपके लिए होगा। आपके लिए ट्रैवल करना, नए नए प्लेसेस पर जाना ज़रूरी है। ट्रैवल ना सिर्फ आपको थोड़े एडवेंचर प्रोवाइड कराता है बल्कि आपकी लाइफ में आपको फ्री फील कराता है, आज़ादी फील कराता है और वो फील करना आपके लिए ज़रूरी है। सो ट्रैवल, अपनी लोकेशन को बार बार चेंज किया करिए, ट्रैवल किया करिए, कहीं कहीं ट्रिप्स कर लिया करिए, आपके लिए ज़रूरी है। पास्ट लाइफ से मैं बात करूँ यहाँ पर तो आपकी लाइफ में जो कनेक्शन आएगा स्पेशली पार्टनर के फॉर्म में, और जो परफेक्ट कनेक्शन होगा जो कि वाकई में आपका पर्सन होगा, वो यहाँ पर पास्ट लाइफ से आएगा। हेल्थ यहाँ पर ये इंडिकेशन दे रहा है कार्ड आपका कि जो एनर्जीज़ आपकी पास्ट लाइफ से आ रही हैं वो एनर्जीज़ हीलिंग प्रॉपर्टीज़ के साथ आ रही हैं, आपको हील कर रही हैं, वो इस लाइफ टाइम में भी कैरी फॉरवर्ड हुई हैं। और ये हीलिंग आपको महादेव की तरफ से भी है, स्नेक एनर्जी भी आ रही है, रेप्टाइल्स एनर्जी भी आ रही है। Now ships का कार्ड यहाँ पर ये इंडिकेशन देता है कि आप पास्ट लाइफ में बहुत ट्रैवल करते थे बट अब आपने वो ट्रैवलिंग छोड़ दी।
और क्योंकि आपने अपने उस चीज़ को छोड़ दिया, इस वजह से कई बार आपको ऐसा फील होता है कि आप एक जगह पर स्टक हो। सो, जब भी आपको ऐसा लगे कि आप एक जगह पर स्टक हो या फिर आपको कुछ भी सूझ नहीं रहा है या लाइफ में कोई बहुत बड़ा चैलेंज आ गया है, कहीं ऐसे वॉक पर निकल जाओ, कहीं घूमने निकल जाओ, तो आपको ज़्यादा सुकून मिलेगा और आपको यहाँ पर सोल्यूशन भी मिलेगा। यह आपके लिए एक बहुत अच्छा कार्ड बन रहा है। ओके, सो यहाँ पर मैंने बताया है आपकी पर्सनालिटी के बारे में, आप कौन हैं इसके बारे में, एनर्जी जो आपके आसपास है उसके बारे में, पॉजिटिव क्वालिटीज़ की बात करूँ तो ये ग्रुप दिल का बहुत अच्छा है, बहुत ही सुंदर हो आप लोग, बहुत अच्छे हो, प्योर हार्टेड पर्सनालिटी हो। दूसरों को फ़ायदा मत उठाने दो अपने इस दिल का, क्योंकि अच्छे लोग इसको डिज़र्व करते हैं। लोग आपका भरोसा तोड़ते हैं। ग्रुप नंबर टू, आपको अपने आसपास बाउंड्री बनानी चाहिए इसको लेकर के। आपका जो कनेक्शन है ना अपने स्पिरिट्स के साथ, वो बहुत अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो ये कार्ड, एंड आप अपने पास्ट लाइफ से अपने गुरु को इस जन्म में खींच लाए हो। ये गुरु हमेशा आपकी लाइफ में रहेंगे, आने वाली अगली लाइफ में भी रहेंगे, हमेशा आपको प्रोटेक्ट करते हुए आपको सही रास्ता दिखाएंगे, मार्ग दिखाएंगे। अगर आपकी लाइफ से कोई चीज़ सडनली डिसअपियर हो जाती तो आप समझिएगा कि वो चीज़ आपकी ज़िंदगी से जाना ज़रूरी था, इसलिए वो चीज़ हुआ है, क्योंकि आपके गुरु जो थे उनको पता चल चुका था कि वो चीज़ आपके लिए फ्यूचर में अच्छी नहीं है। तो उसको लेकर के शोक नहीं मनाना है, बल्कि खुश होना है कि आपकी लाइफ से कोई ऐसी चीज़ गई जो कि भविष्य में आपका नुकसान कर सकती थी। innerself की मैं बात करूँ तो दुर्गा माँ की पावर है आपके पास। मैंने बोला ना, नौ गुण से संपन्न हो आप, नौ देवियों की शक्ति है आपके अंदर। इससे ज़्यादा शक्ति आपके अंदर क्या आएगी? आप खुद सोच करके देखिए कि नौ दुर्गा का रूप आपके अंदर है, सारी उनके जितने भी स्वरूप हैं सब आपके अंदर मौजूद हैं। लास्ट में मैं tarot कार्ड्स को लेने वाली हूँ और मैं उनसे देखने वाली हूँ कि क्या मैसेज है। ओके, सो कार्ड आ चुका है सेवन ऑफ पेंटिकल्स का। महात्मा बुद्ध यहाँ पर हमें नज़र आ रहे हैं, मेडिटेशन नज़र आ रहा है, ये कार्ड भी आपके लिए आ रहा है। Strength, just see again माँ Durga is coming. Okay, group number two, okay आप मुझे गूज़बम्प्स दे रहे हैं। Group number two, just see माँ दुर्गा का कार्ड है यहाँ पर। I don't know ये कैमरा फोकस क्यों नहीं कर रहा है, cameraman focus. <laughs> So strength का कार्ड, जस्ट सी माँ दुर्गा यहाँ पर फिर से आ गई हैं और शेर के साथ आई हैं अपनी सिंह सवारी के साथ। Just recognise yourself, this is you. Group number two, आप हो ये। एंड ये देखिए, just see here, reptile, snake energy, आपको सब कुछ आपके एक ही कार्ड पर दिख जाएगा। Just see your energy here. Oh my God. Group number two, क्या कर रहे हो आप लोग? माँ दुर्गा आ गई हैं खुद।
मैं शॉक हूँ। ऐसे ग्रुप नंबर वन ने मुझे शॉक किया था और मुझे लगा था ठीक है ग्रुप नंबर वन ने शॉक किया, ग्रुप नंबर टू में देखते हैं क्या आता है। हैं ग्रुप नंबर टू, आपने तो <laughs> मेरे दिल की धड़कनें ही रोक दी हैं। स्ट्रेंथ, माँ दुर्गा, माँ दुर्गा कई बार रीडिंग में आ रही है मेरी। There is something big is going to happen, कुछ बहुत बड़ा यहाँ पर है। एंड मैंने आपको बोला भोलेनाथ आपके इष्ट हैं। अब माँ दुर्गा के फेस को आप ध्यान से देखिए, आपको तीसरी आंख नज़र आ जाएगी। भोलेनाथ है यहाँ पर भी। जो तीन चीज़ें मैंने मेजर आपको बताई, वही तीन चीज़ें एक सिंगल कार्ड पर आपको दिख रही हैं। This is tarot, ये है tarot कार्ड्स। और ये tarot नहीं है, सिर्फ आपकी कहानी है। Claim your energy. Okay, let me give you one more surprise. See the, see this card again and read the number here. <laughs> Group number two, what number I have told you? क्या बोला था मैंने आपको? एंजल नंबर। क्या एंजल नंबर आपका बना यहाँ पर? वन वन दिख गया आपको। <laughs> Group number two, group number two, group number two. काश मेरे सामने आप लोग होते तो मैं इतना आप लोगों को अप्रिशिएट करती, आप लोगों को इतनी ब्लेसिंग्स देती। वैसे मैं यहाँ से भी ढेर सारी ब्लेसिंग्स आप लोगों को सेंड कर रही हूँ। आपके अंदर दुर्गा माँ की शक्ति है, कमज़ोर नहीं हो किसी से, डरो मत, अपना काम करो और लाइफ में जो करना चाहते हो वो करो, किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। This is your innerself, माँ Durga is your innerself, खुद आ गई हैं वो। अब इससे ज़्यादा बड़ा सबूत मैं आपको क्या दूँ। Group number two, group number two, thank you so much. आप इतनी सुंदर रीडिंग मुझसे लेकर के जा रहे हो एंड आपकी वजह से मैं ये रीडिंग कर पा रही हूँ। इतनी सुंदर रीडिंग, इतनी अच्छी रीडिंग कर पा रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है रीडिंग करके। Thank you so much group number two. So group number two, ये थी आपके लिए reading. Thank you so much for watching this video. If you like this video, hit the like button, subscribe to my channel. I will see you next video. Till then, take care of yourself and bye bye.